यहाँ पर ये प्रीमियमनेस देख रहे हो, क्या शानदार लग रही है दोस्तों, मजा आ गया इसमें। ये देखिए जैसे नेविगेशन आ गया तो ये प्रोसेस हो गया नेविगेशन। ये देखो प्रीमियमनेस दोस्तों, कोई ऑन कर देते हैं तो ये देखो, ये है दोस्तों गजब, अरे शानदार, बहुत शानदार। ये लोगो देख रहे हो कितना शानदार लग रहा है। दोस्तों welcome to car spar, स्वागत है एक और वीडियो में। दोस्तों अगर बात आती है इंडिया में ईवी कार्स की तो देखो टाटा का नाम तो आता ही आता है, लेकिन महिंद्रा पीछे रह जाए ऐसा हो नहीं सकता। दोस्तों देश की कंपनी है महिंद्रा भी टाटा की तरह, तो वो क्यों पीछे रहने वाली है। यहाँ पे आज आपके सामने इस वीडियो में पेश है Mahindra X U V four double O. दोस्तों फोर डबल ओ का ये जो है ना फेसलिफ्ट वेरिएंट है जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। क्या क्या अंदर बदलाव हुए हैं, कैसा आपको अंदर इंटीरियर देखने के लिए मिलेगा, सब कुछ बात करेंगे इसी वीडियो के अंदर। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए अब बिना देरी किए हुए वीडियो करते हैं शुरू। तो फाइनली दोस्तों सामने है Mahindra X U V four double O facelift twenty twenty four variant. सबसे पहले अब मॉडल की बात करते हैं कि वेरिएंट कौन सा है। तो X U V four double O E V E L fast charger के साथ में डुअल टोन भी है, ठीक है। तो डुअल टोन आपको इसमें भी देखने के लिए मिलेगा। टॉप एंड वेरिएंट है दोस्तों। और कीमत की बात करूं तो एक्स शोरूम उन्नीस लाख उनतालीस हजार रुपए की आपको देखने के लिए मिलती है। अगर इसमें बैटरी की बात करें ना तो उनतालीस पॉइंट चार किलोवाट का आपको इसके अंदर बैटरी पैक मिलने वाला है। और ईवी की बात आती है तो रेंज सबसे पहले आ जाती है, तो रेंज है दोस्तों चार सौ छप्पन किलोमीटर की, ठीक है। और अगर गाड़ी की पावर की बात करें ना तो एक सौ सैंतालीस बी एच पी गाड़ी निकालती है और तीन सौ दस न्यूटन मीटर का भारी भरकम टॉर्क। दोस्तों कंपनी इस पर जो वारंटी वारंटी देती है, बैटरी के ऊपर आठ साल की वारंटी या एक लाख साठ हजार किलोमीटर जो भी पहले हो जाता है वो आपको मिल जाती है। चार्जिंग की बात भी कर लेते हैं इसी में, उसके बाद पूरा डिटेल रिव्यू कर देंगे, ठीक है। तो भैया साढ़े छह घंटे में जीरो टू हंड्रेड परसेंट हो जाती है सेवन पॉइंट टू किलोवाट के चार्जर के साथ में, जो इसके साथ में कंपनी देती है। और चार्जर एक चीज और है, इसकी जो गाड़ी की कॉस्ट है उसके अंदर इंक्लूड है ये चार्जर। और अगर फास्ट चार्जर की बात करें, 50 किलोवाट के डीसी फास्ट चार्जर के थ्रू 50 मिनट के अंदर जीरो टू एट्टी परसेंट हो जाती है। तो ये हो गए दोस्तों इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस वगैरह। वैसे आपको सब नीचे की तरफ वीडियो में दिखाई भी दे रहे होंगे, ठीक है। अब सब कुछ छोड़िए, फ्रंट पे आ जाओ। तो देखो फ्रंट पे अलग से दूर से देखने से ही लग रहा है ईवी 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 ही कार है। यहाँ पर देखो कोई भी ग्रिल व्रिल नहीं मिलती, सब कुछ ये बंद कर दिया है यहाँ पर महिंद्रा ने, क्योंकि यहाँ पर वेंट की जरूरत है ही नहीं। अंदर की तरफ रेडिएटर वेडिएटर हवा जाने के लिए कोई जरूरत नहीं। उसके बाद देखो यहाँ पर प्रोजेक्टर और यहाँ पर हेलोजन का कॉम्बिनेशन मिल जाता है हेडलाइट में। इंडिकेटर तो आपको ब्लिंक होता हुआ दिख रहा होगा। ये यहाँ पर डीआरएल ऐसा कुछ देखने के लिए मिलता है। नीचे यहाँ पर देखें तो फॉग लाइट ऐसी मिल जाएगी है। और एक चीज और है दोस्तों, यहाँ पर कॉपर ज्यादा यूज हुआ है, कॉपर कलर। ये देखिए यहाँ पर एक कॉपर की लाइनिंग दिख जाती है, नीचे की तरफ भी कॉपर दिख जाता है। और आपको ग्रिल के अंदर भी देखो, इवन ये महिंद्रा का जो लोगो है ना, ये भी कॉपर कलर में ही दिखाई देगा।
ठीक है तो ऐसा कुछ आपको मिल जाता है। छत आपको डुअल टोन मिलती है व्हाइट कलर के साथ में। ए पिलर की बात करें तो यहाँ पर आपको ये ग्लॉस ब्लैक फिनिश में मिलेगा। साथ में ओआरवीएम के ऊपर टर्न इंडिकेटर और ओआरवीएम भी ग्लॉस ब्लैक फिनिश में मिलेगा। डोर रुक के सेंसिंग का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन अब चाबी की बात करें तो चाबी आपको कुछ ऐसी मिलने वाली है। इस चाबी के अंदर जो है ना, आपको लॉक, अनलॉक और बूट ओपन करने के लिए बटन मिल जाता है और फ़िज़िकल की कुछ ऐसी देखने के लिए मिल जाती है। तो ये है कुछ इस तरीके से इसकी चाबी का सेटअप। नीचे यहाँ पर देखें डोर ग्लाइडिंग तो डोर ग्लाइडिंग के ऊपर देखो ब्लैक के साथ में कॉपर कलर का कॉम्बिनेशन आपको देखने के लिए मिल जाता है। और अगर व्हील साइज़ पे आ जाए तो यहाँ पर आपको देखें दो सौ पाँच पैंसठ की प्रोफ़ाइल के साथ 16 इंच का आपको यहाँ पर एलॉय व्हील मिलता है। डायमंड कट एलॉय व्हील है और चारों ही व्हील के अंदर आपको डिस्क ब्रेक देखने के लिए मिलते हैं। और यहाँ पर व्हील कैप के ऊपर भी आपको महिंद्रा का लोगो देखने के लिए मिल जाता है। पीछे की तरफ़ आ जाए तो कुछ इस तरीके से आपको इसकी टेल लाइट देखने के लिए मिलती है। इंडिकेटर तो ब्लिंक होता हुआ दिख ही रहा होगा। यहाँ पर X U V four double O की ब्रांडिंग मिल जाती है। नीचे कुछ इस तरीके से रिफ्लेक्टर, एक पार्किंग सेंसर यहाँ और एक यहाँ पर दो पार्किंग सेंसर मिलते हैं। रिवर्स पार्किंग कैमरा की बात करें तो वो यहाँ पर नंबर प्लेट के जस्ट ऊपर मिलेगा और क्रोम और कॉपर के अंदर आपको यहाँ महिंद्रा का लोगो दिख जाता है। पीछे देखें डिफॉगर भी मिलेगा, रियर वाइपर भी मिलेगा, हाई माउंट स्टॉप लैंप भी मिलती है और साथ में ये स्पॉइलर भी मिलता है। बहुत शानदार लग रहा है। साथ में कॉपर कलर के अंदर ही आपको यहाँ पर शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। और अगर यहाँ पर देखें रूफ रेल्स, तो रूफ रेल्स आपको ब्लैक पियानो फिनिश के अंदर देखने के लिए मिलने वाली हैं। अब देखो दोस्तों, ये रूफ रेल वगैरह तो इसकी हो गई। अब एक बार चार्जिंग पोर्ट और देख लो, चार्ज कहाँ से करनी है गाड़ी। तो चार्ज करने के लिए आपको आना पड़ेगा आगे, यहाँ फ्रंट फेंडर के ऊपर। यहाँ पर आपको जो है ये चार्जर के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो ये है कुछ इस तरीके का चार्जर ऑप्शन। अब अब देखो बिना देरी किए हुए गाड़ी के अंदर चलते हैं और फिर जल्दी जल्दी आपको बताते हैं कि क्या होने वाला है। वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं खींचेंगे जिससे कि आपको भी बोरियत ना हो। डोर रुक के सेंसिंग का ऑप्शन तो मिल ही जाता है। उसके बाद देखो यहाँ पर डोर पे ये देखो प्रीमियमनेस दोस्तों, क्या ग्लॉस ब्लैक फिनिश दिया है। देखो चारों पावर विंडो मिल जाती है गाड़ी को लॉक अनलॉक करने के लिए, पीछे वाली विंडो को लॉक अनलॉक करने के लिए child safety button, electrically adjustable foldable ORVM, ये डार्क क्रोम के अंदर डोर हैंडल्स मिल जाते हैं। यहाँ पर स्पीकर मिल जाता है। ये देखो ये बॉटल होल्डर वगैरह रखने के लिए, ठीक है। सीट में देखें तो हाइट एडजस्टेबल वगैरह ये मैनुअल मिलते हैं, लेकिन लेदरेट सीट आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। बहुत शानदार सीटिंग ऑप्शन दिया है दोस्तों। यहाँ पर एयरबैग दोस्तों छह छह गाड़ी के अंदर आते ही हैं। उसके बाद देखो traction control, headlight adjustable, AC vent का डिजाइन कुछ ऐसा है। और अगर अंदर बैठ के देखें तो अब देखो दोस्तों, सबसे पहले स्टीयरिंग पे देखो, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल आपको सभी मिल जाते हैं यहाँ पे, क्रूज कंट्रोल वगैरह। और ये देखो इन्फो इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के लिए कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ पर टेलीफोनिक कंट्रोल्स, ऑडियो कंट्रोल्स वगैरह मिल जाते हैं। स्टीयरिंग में देखो यहाँ पर ये लोगो देख रहे हो कितना शानदार लग रहा है महिंद्रा का, ये जो है कॉपर कलर में लोगो है। साइड में जो है ना इसका आउटलाइन जो है ब्लू कलर से दी गई है, बहुत शानदार लग रही है। टिल्ट का ऑप्शन मिलता है लेकिन टेलीस्कोपिक का नहीं मिलता है। लेकिन अब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर बात करें तो इसका इग्निशन ऑन कर देते हैं।
गाड़ी को ही ऑन कर देते हैं। तो ये देखो, ये है दोस्तों गजब, अरे शानदार, बहुत शानदार। ये देखो सीट बेल्ट वार्निंग पहले ही आ गई। यहाँ पर स्पीडोमीटर, टैकोमीटर मिल जाता है, रेंज दिखा रहा है 253 किलोमीटर की, ठीक है। और यहाँ पर मोड दिखा रहा है, ये फन मोड वगैरह, ठीक है। और यहाँ मोड दिखा रहा है, ये फन मोड वगैरह। और ऊपर देखो बैटरी इन्फॉर्मेशन वगैरह आ रही है। और अगर यहाँ से बाकी चेंज करके देखें तो यहाँ से देखो ये सब कुछ battery information, drive information, vehicle information वगैरह सब कुछ आपको नेविगेशन वगैरह यहीं पर देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। ये है कुछ इस तरीके से, ये ये देखिए जैसे नेविगेशन आ गया तो ये प्रोसेस हो गया नेविगेशन। जहाँ जाना है वहाँ जाइए और देखिए क्या करने वाले हो आप इसमें, ठीक है। तो ये है कुछ इस तरीके का नेविगेशन वगैरह सिस्टम। यहाँ पर आ जाए तो यहाँ पर आपको बड़ा सा 10 इंच का स्क्रीन मिल जाता है, जो एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले वगैरह को तो सपोर्ट करता ही है, वो तो छोटी मोटी चीज हो गई है इस गाड़ी के लिए। यहाँ पर ये सारा कुछ है ना, ये ग्लॉस ब्लैक का टच मिलता है। इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन यहाँ मिल जाता है। ये एसी वेंट का डिजाइन हो गया, hazard button, passenger airbag on है या ऑफ है तो उसके लिए इंडिकेशन, ड्राइव मोड वगैरह चेंज करने के लिए यहाँ पर मिल जाता है। जैसे देखो यहाँ से ड्राइव मोड चेंज करना है तो फास्ट मोड एक्टिवेटेड हो गया, ये देखो ये फियरलेस मोड एक्टिवेटेड हो गया, ये फन मोड एक्टिवेटेड हो गया। मतलब दोस्तों इसे कंट्रोल करना भी बड़ा टेढ़ी खीर है गाड़ी को। उसके बाद देखो यहाँ पर ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल वगैरह के ऑप्शन, फैन स्पीड वगैरह के लिए। उसके बाद देखो नीचे आ जाएं तो दो यहाँ पर USB type A charging port मिल रहा है, टाइप सी नहीं मिल रहा है, ये थोड़ी सी कमी लग रही है मुझे। उसके बाद देखो यहाँ पर वायरलेस चार्जर का ऑप्शन मिल जाता है। ये है दोस्तों इसका लीवर, गियर लीवर कहें या जो भी कहें, मोड चेंज करने के लिए रिवर्स मोड, ड्राइव मोड और न्यूट्रल मोड, ठीक है। तो यहाँ से कुछ ऐसे मोड वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर इसको लॉक अनलॉक करने वाला बटन भी मिल जाएगा, इसे यहाँ से लॉक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पर आ जाते हैं तो ये पार्किंग ब्रेक मिल जाता है, मैनुअली ऑपरेटेड दो कप होल्डर मिल जाते हैं। यहाँ आर्म रेस्ट के अंदर आपको इतना स्पेस मिल जाता है, लेदरेट आपको आर्म रेस्ट मिलने वाला है। यहाँ ग्लोब बॉक्स देखें तो ये आपको कुछ ऐसा ग्लोब बॉक्स देखने के लिए मिलता है। उसके बाद यहाँ पर पियानो ब्लैक का टच मिल जाता है, एयरबैग आपको वहां मिल जाएगा, ऑटो डिमिंग आईआरवीएम यहाँ मिलता है। ऊपर इस तरफ देखें तो देखो ड्राइवर साइड में ये जो है सनसेट मिल जाता है। यहाँ पर आपको सनग्लास होल्डर देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आपको ये जो लाइट देखने के लिए मिलेगी येलो कलर में ही, ठीक है। यहाँ पर पैसेंजर साइड में जो सनसेट है उसके अंदर देखो एक वैनिटी मिरर भी मिल जाता है और ऊपर की तरफ लाइट भी मिल जाती है। यहाँ पर ग्रैब हैंडल देखो सॉफ्ट टच के साथ में मिलता है। सनरूफ थोड़ी छोटी जरूर है, ये सनरूफ थोड़ी सी आपको छोटी मिलने वाली है इसमें। यहाँ पर आपको माइक देखने के लिए मिल जाता है। तो ये है इसका कुछ इस तरीके का फ्रंट कैबिन। अब चलते हैं दोस्तों बिना देरी किए हुए रियर सीट की तरफ, वहां आपको क्या देखने के लिए मिलेगा तो चलते हैं पीछे की तरफ।
तो ये है दोस्तों कुछ इस तरीके से इसका डोर। यहाँ पर पावर विंडो, यहाँ पर स्पीकर, यहाँ पर ये प्रीमियमनेस देख रहे हो, क्या शानदार लग रही है दोस्तों, मजा आ गया इसमें। पीछे देखें तो थ्री पॉइंट सीट बेल्ट मिल रही है, साथ में तीन तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल रही है। और अगर पीछे बैठ के बात करें, बैठ के बाद में करेंगे, उससे पहले ये देख लो, ये देखो भैया आर्म रेस्ट मिल रहा है, साथ में दो कप होल्डर मिल रहे हैं। पीछे की तरफ देखो ये एसी वेंट पीछे वाले पैसेंजर्स के लिए। उसके बाद नीचे की तरफ देखो एक बारह वोल्ट का सॉकेट मिल रहा है। और उसके बाद ये देखो, ये है यहाँ पर टाइप सी पोर्ट, एक आपको टाइप सी पोर्ट भी मिल रहा है। उसके बाद देखो ये पीछे की जो सीटिंग है ना, उसमें ये रबर या इलास्टिक जो है ये लगा रखी है, तो बहुत शानदार लग रही है। पीछे से देखें तो आपको कुछ ऐसा ये डैशबोर्ड देखने के लिए मिल रहा है। ये मतलब प्रीमियमनेस अलग ही झलक रही है, महिंद्रा तो कुछ तो काम कर रही है। उसके बाद देखो यहाँ पर ये लाइट वगैरह मिल जाती है, तो ये आपको कुछ ऐसा सेटअप मिल जाता है। एयर बैग, एयर बैग की बैजिंग आपको हर जगह मिल जाएगी, यहाँ पर भी एयर बैग, वहाँ पर भी एयर बैग और आगे भी, मतलब सभी जगह एयर बैग, एयर बैग तो देखने को मिल ही रहे हैं। तो ये है कुछ इस तरीके का सेटअप। बाहर निकल आते हैं और बिना देरी किए हुए इसका बूट ओपन कर लेते हैं एक बार, ठीक है। तो बूट को करते हैं ओपन। ओ माय गॉड, ये भैया ये चार्जर साथ में आता है इसके, ठीक है। ये वॉल माउंट चार्जर है जो आपको घर पे चार्ज करना है, और अगर आपको प्लग इन करके चार्ज करना है तो ये जो साढ़े तीन एम्पियर का आपके यहाँ प्लग होगा उसके थ्रू ही चार्ज हो जाएगा। यहाँ से मैंने आपको इसकी जो बैटरी की चार्जिंग की जो टाइमिंग वगैरह है वो मैंने आपको बता ही दी थी स्टार्टिंग में, और साथ वीडियो के अंदर आपको दिखाई भी दे रही होगी। उसके बाद देखो सिक्सटी फोर्टी में ये सीट भी स्प्लिट हो जाती है, ये मैं बताना भूल गया था। पार्सल ट्रे नहीं देखने को मिल रही है इसके अंदर, और अगर यहाँ पर देखें तो बहुत ही ज़्यादा बेज कलर दोस्तों बहुत ही ज़्यादा शानदार लग रहा है। तो इसे कर देता हूँ मैं बंद, ठीक है। और अब आ जाता हूँ आगे की तरफ बोनट के अंदर, और देखते हैं इसके अंदर क्या मिलेगा बोनट के अंदर। तो यहाँ पर फ्रंट में आने के बाद ये, अरे बाप रे, महिंद्रा है भैया, बहुत वजन है। ये है भैया पूरा इंजन ही लग रहा है कसम से, कुछ ज्यादा ही कलाकारी कर रखी है दोस्तों महिंद्रा ने, पूरा सेटअप दे रखा है, इंजन जैसा ही यहाँ पर लग रहा है। यहाँ से वॉशर वगैरह फिल कर सकते हैं, ये इंजन के लिए बैटरी हो गई, बाकी बैटरी पैक तो नीचे मिल जाता है। यहाँ पर पीछे इंसुलेशन सीट वगैरह भी लग रखी है, तो इसे मैं बंद कर देता हूँ और आ जाता हूँ पीछे की तरफ। तो दोस्तों ये थी Mahindra X U V four double O twenty twenty four facelift कहें या महिंद्रा ने तो कोई नाम दिया नहीं फेसलिफ्ट वगैरह, लेकिन उसका ये टॉप एंड वेरिएंट है डुअल टोन के साथ में। वीडियो कैसी लगी आपको, अगर पसंद आई हो तो लाइक कर देना, और चैनल पर पहली बार आई हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कोई सवाल जवाब हो तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजना, ठीक है। मिलते हैं किसी और वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही। सो जय हिंद।